हेलो स्टूडेंट्स, मैं एम एम शर्मा स्वागत करता हूं आपका आचार्य क्लासेस के यूट्यूब चैनल में। जैसा कि पिछले दो वीडियो में हमने देखा, हम नंबर सिस्टम के बारे में बात कर रहे थे। हमने दो टॉपिक्स में इसमें कवर करे हैं। नंबर सिस्टम में नंबर्स के बारे में हमने जाना और दूसरे वीडियो में हमने ये जाना कि इकाई अंक क्या होता है। मैं लेकर आया हूं एक और इंपॉर्टेंट आपके लिए टॉपिक, DIVISIBILITY rules, भाजकता के नियम। तो आइए देखते हैं भाजकता के नियम होते क्या हैं। अगर मैं बात करूं दो से, दो से विभाजित होने वाली संख्याएं कौन सी होगी, तो मान लीजिए कोई संख्या है चार पांच अंकों की, अगर इसका आखिरी अंक यानी कि इकाई अंक अगर दो से पूर्णतः विभाजित हो रहा है, कहने का मतलब ये कि अगर संख्या सम है तो दो से पूर्णतः विभाजित होगी। और दो को क्या मैं ऐसे दो की पावर एक नहीं लिख सकता क्या? दो की पावर एक मतलब लास्ट का एक नंबर अगर दो से विभाजित हो रहा है तो पूरी की पूरी संख्या किससे विभाजित होगी? दो से। आइए बात करते हैं दो के ही एक मल्टीपल गुणांक की, चार की। क्या मैं चार को ऐसे नहीं लिख सकता दो की पावर दो, यानी कि अगर मेरे पास कोई ये संख्या है चार, क्या होता है दो की पावर दो, यानी कि आखिरी के दो अंक अगर चार से विभाजित हो रहे हैं तो ये पूरी संख्या विभाजित होगी, लेकिन अगर आखिरी के चार, दोनों अंक चार से विभाजित नहीं हो रहे हैं तो कोई संख्या विभाजित नहीं होगी और हमें क्या मिलेगा, शेषफल मिलेगा। बात करते हैं दो के एक और गुणांक आठ की। क्या मैं आठ को दो की पावर तीन नहीं लिख सकता? अगर आठ दो की पावर तीन है तो आप समझ ही गए होंगे, अगर कोई ये संख्या है तो आखिरी के कितने अंक, तीन अंक अगर आठ से विभाजित हो रहे हैं तो पूरी की पूरी संख्या किससे विभाजित होगी, आठ से। बात करते हैं सोलह की, तो सोलह को मैं लिख सकता हूं दो की पावर चार। अब समझ गए आप पूरा का पूरा मैटर चल क्या रहा है ये, ठीक है, यानी दो की पावर चार, आखिरी के चार अंक अगर आपके सोलह से विभाजित हो रहे हैं तो पूरी की पूरी संख्या सोलह से विभाजित होगी, लेकिन अगर आखिरी के चार अंक सोलह से विभाजित नहीं हो रहे हैं तो स्टूडेंट्स ये पूरी संख्या सोलह से विभाजित नहीं होगी। और यही सिलसिला बत्तीस के लिए, चौंसठ के लिए, एक सौ अट्ठाईस के लिए चलता ही रहेगा। बत्तीस की बात करें तो दो की पावर पांच, यानी कि आखिरी के कितने अंक हो जाएंगे भाई साहब, पांच अंक हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? पांच अंक अगर बत्तीस से विभाजित हो रहे हैं तो पूरी की पूरी संख्या बत्तीस से विभाजित होगी, अन्यथा नहीं होगी। अब बात करते हैं तीन और नौ की। इंपॉर्टेंट मुद्दा तो यह है कि अगर विभाजित हो रही तो ठीक है, लेकिन विभाजित नहीं हो रही है तो बचेगा क्या, शेषफल, रिमाइंडर बचेगा। तो एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे कि चार का एग्जाम्पल लेते हैं। मैं कोई भी संख्या ले लेता हूं, जैसे एक दो तीन चार, फेवरेट नंबर सबका एक दो तीन चार। मुझे इसको पता लगाना है कि ये चार से विभाजित होगी कि नहीं होगी। अगर चार से विभाजित होना है यानी कि आखिरी के दो अंक चार से विभाजित होने चाहिए।
क्या चौंतीस चार से विभाजित हो रहा है? नहीं, चौंतीस चार से विभाजित नहीं हो रहा है तो एक दो तीन चार भी किससे विभाजित नहीं होगा? चार से नहीं होगा। अगर विभाजित नहीं हो रहा है तो मेरे को क्या मिलने वाला है? शेषफल। और वो शेषफल क्या आएगा? आप देखिए लास्ट के दो नंबर अगर चार से विभाजित नहीं हो रहे हैं तो शेषफल बचेगा, वही बचेगा जो चौंतीस को चार से डिवाइड करने पर, यानी कि शेषफल कितना बचेगा? दो। कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा चल क्या रहा है, तो देखिए आप एक दो तीन चार को आप डिवाइड करिए चार से, सभी को पता है चार तिया बारह होता है, जीरो लगाया, ये तीन उतारा, फिर जीरो लगाया, चार उतारा, कितना हो जाएगा? आठ चौक बत्तीस। क्या आ गया जीवन में? दो आ गया कि नहीं आ गया? इसका मतलब ये पूरे के पूरे दो चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ एक सौ अट्ठाईस दो के जितने भी गुणांक है उसके लिए यही फंडा अप्लाई होता है। अगर आप आठ की बात करें, अगर तीन अंक अगर विभाजित नहीं हो रहे तो शेषफल बचेगा, वही शेषफल बचेगा जो इन तीन अंकों को मैं आठ से विभाजित करने पर मेरे को मिलेगा। अगर सोलह की बात करें, अगर आखिरी के चार अंक सोलह से विभाजित नहीं हो रहे हैं तो मुझे शेषफल मिलेगा और वही शेषफल इस पूरी संख्या को सोलह से विभाजित करने पर मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल हम आठ का एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब देखिए, जैसे कोई संख्या ली मैंने एक दो पांच सात आठ, अगर मैं इस संख्या की बात करूं, मुझे इसको किससे विभाजित करना है? आठ से। तो पूरा नंबर तो हम डिवाइड करेंगे नहीं। अभी हमें हमने सीखा आठ होता है दो की पावर तीन, दो की पावर तीन में हमने ले लिया तीन आखिरी के अंकों को। अगर मैं पांच सात आठ यानी कि पांच सात आठ को विभाजित करता हूं आठ से तो कितनी बार जाएगा? आठ सात छप्पन, एक बच गया, आठ दूनी सोलह, क्या बच गया? दो बच गया। शेषफल बच रहा है कि नहीं बच रहा है? दो। तो अब देखिए आप इस पूरी संख्या को जब मैं किससे विभाजित करूंगा? आठ से विभाजित करूंगा तो कितना होगा? आठ एकम आठ बराबर चार पांच, ये आठ छंग आठों पंजे चालीस, पांच बच गया, सात आ गया, आठों सातों छप्पन, एक बच गया, जीवन में आठ आ गया, आठ दूनी सोलह, और ये क्या आ गया? ये आ गया। यानी कि कहने का मतलब ये, आप पूरी संख्या को विभाजित मत करिए। अगर आपको आठ से विभाजित करना है तो लास्ट के तीन नंबर, चार से विभाजित करना है तो आखिरी के दो नंबर, सोलह से विभाजित करना है तो आखिरी के चार अंक अगर विभाजित होते हैं तो ठीक है, अन्यथा जो शेषफल बच रहा है वही शेषफल पूरी संख्या को आठ चार सोलह बत्तीस दो से विभाजित करने पर आपको मिलेगा। तो आइए देखते हैं भाजकता के नियम तीन के साथ और नौ के साथ। तो आइए विद्यार्थियों देखते हैं कि तीन और नौ का भाजकता का नियम क्या होता है, DIVISIBILITY रूल क्या होता है। बात जब तीन और नौ की होती है तो ये सगे भाई भाई, कहने का मतलब ये कि यदि, मैं आपको लिख देता हूं, यदि यदि किसी संख्या के अंकों का योग, किसी संख्या के अंकों का योग तीन और नौ से विभाजित हो, नौ से विभाजित हो तो वह संख्या क्रमशः तीन और नौ से विभाजित होगी, नौ से विभाजित होगी। तो आइए दोस्तों देखते हैं, एक कोई संख्या लेते हैं, जैसे कि एक, दो, चार, पाँच और छह। मुझे यह पता लगाना है कि यह संख्या तीन से विभाजित होगी कि नहीं होगी। तो पता लगाने का एक सबसे बढ़िया तरीका तो आप लोग जो सीखते आ रहे हो जीवन में वो यही है, तीन का भाग लगाओ, तीन चौक बारह आया, ठीक है, जीरो बचा, चार उतारा, तीन एकम तीन आया, एक उतारा कितना बचा पांच, तीनों पंजे पंद्रह, ठीक है पंद्रह, ठीक है, जीरो आया, छह उतारा और तीन दूनी छह, यानी कि ये पूरी की पूरी संख्या तीन से पूर्णतः विभाजित हो रही कि नहीं हो रही। लेकिन इसे देखने के लिए आप डायरेक्ट देखिए, हमारी संख्या क्या थी, एक दो चार पांच छह। आप इस संख्या के अगर अंकों का योग देखें तो दो और एक तीन, तीन और चार सात, सात और पांच बारह, बारह और छह अठारह आ रहा है कि नहीं आ रहा दोस्तों। अगर ये संख्या तीन से विभाजित होती है तो पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। आप देखिए तीन से पूरा पूरा छह बार जाता है, इसका मतलब ये संख्या तीन से विभाजित हो रही था कि नहीं हो रही थी। लेकिन मुद्दा ये उठता है कि अगर ना हो, तीन से विभाजित ना हो, जैसे मैं एक एग्जाम्पल ले लेता हूं, सात छह पांच नौ और सात, ये मुझे संख्या चेक करनी कि ये तीन से विभाजित होगी कि नहीं होगी। तो देखिए तीन से मैं विभाजित तो करने वाला हूं नहीं, मैं डायरेक्ट यहां से देख के पता लगा लूंगा। सात और छह, सात प्लस छह प्लस पांच प्लस नौ प्लस सात कितना हो जाएगा ये सात और सात चौदह, चौदह और छह कितना हो गया बीस, बीस और पांच पच्चीस, पच्चीस और नौ कितना हो गया चौंतीस। क्या ये चौंतीस तीन से पूर्णतः विभाजित होती है? नहीं। इसका मतलब ये पूरी की पूरी संख्या भी किससे विभाजित नहीं होगी, तीन से नहीं होगी। इंपॉर्टेंट बात यह है, अगर मैं ये जो चौंतीस आया है, मुझे पता है कि तीन से विभाजित नहीं हो रहा है, तो देखिए अगर मैं चौंतीस को तीन से विभाजित करूंगा तो मुझे शेषफल मिलेगा एक, और वही शेषफल इस पूरी संख्या को जब मैं तीन से विभाजित करूंगा तो मिलने वाला है। देखिए कुछ लोगों को भरोसा नहीं होता, देखो इधर सात छह पांच नौ सात, मैं इसे तीन से विभाजित कर रहा हूं, तीन दूनी छह, एक बचा, तीनों पंजे पंद्रह, एक बचा, पांच उतारा, तीनों पंजे पंद्रह, <clears throat> zero आया, नौ आया, तीन तिया नौ, फिर ये कितना उतारा सात, और तीन दूनी छह, क्या रह गया जीवन में, यही रह गया कि नहीं रह गया। इसका मतलब आप पूरी संख्या को तीन से विभाजित मत करिए, आप उसके अंकों का योग निकालिए और उसे तीन से विभाजित करिए। अगर वो पूरा तीन से विभाजित हो जाता है तो पूरी संख्या तीन से विभाजित हो जाएगी, लेकिन अगर वो अंकों का योग तीन से विभाजित नहीं हो रहा है तो उसको तीन से भाग देने पर जो शेषफल बच रहा है वही शेषफल पूरी संख्या को भाग देने पर बचेगा। यही सिलसिला नौ के साथ भी चालू रहता है। देखिए तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं नौ का DIVISIBILITY रूल। फॉर एग्जाम्पल मैं एक नंबर लेता हूं सात दो एक सात तीन पांच। मुझे ये चेक करना है कि ये संख्या नौ से डिवाइड होगी कि नहीं होगी। अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन हमें पता है कि अगर संख्या के अंकों का योग नौ से विभाजित होता है तो पूरी की पूरी संख्या किससे विभाजित हो जाएगी, नौ से।
सात और दो नौ और एक दस, ग्यारह बारह, ये कितना हो गया सत्रह, तीन बीस और पांच पच्चीस। क्या पच्चीस नौ से विभाजित होता है? नहीं। इसका मतलब ये अगर पच्चीस विभाजित नहीं होता है तो पूरी की पूरी संख्या नौ से विभाजित नहीं होगी। और अभी मैंने तीन के केस में देखा कि अगर मैं संख्या के योग करता हूं और अगर वो तीन से विभाजित हो जाती है तो पूरी संख्या हो जाती है, लेकिन अगर तीन संख्या का योग तीन से विभाजित नहीं हो रहा है तो कुछ ना कुछ शेषफल बचेगा। और वो शेषफल क्या होता है, अंक को अगर मैं नौ से या तीन से विभाजित कर दूं तो बचा हुआ शेषफल यहां से कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। ये आठ नहीं, यहां से कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब आप देख लीजिए इस संख्या को सात दो एक सात तीन पांच, अगर मैं इसे नौ से विभाजित करूं तो ये कितनी बार जाएगा, आठ नौ बहत्तर, ये जीरो आया, एक उतारा, जीरो लगाया, सात लगाया, नौ एकम नौ, आठ बचा, नौ नाम कितना हो गया इक्यासी बचा, दो बचा, पच्चीस आया, कितना हो जाएगा <clears throat> नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, और शेषफल कितना बच गया फिर से सात बच गया कि नहीं बच गया, यही बच गया कि नहीं बच गया। तो दोस्तों तीन और नौ का विभाजकता का नियम बहुत ही आसान है। अगर संख्याओं के योग अगर तीन या नौ से विभाजित हो रहे हैं तो पूरी की पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी, नौ से विभाजित होगी। लेकिन अगर अंकों का योग तीन और नौ से विभाजित नहीं हो रहे तो क्रमशः वही शेषफल बचेगा तीन से पूरी संख्या को विभाजित करने पर और नौ से पूरी संख्या को विभाजित करने पर। आइए देखते हैं तीन और नौ के कंसेप्ट पे बना हुआ एक सवाल। मैं कोई एक संख्या ले लेता हूं, जैसे कि दो एक सात पांच तीन एक्स और तीन। हमें एक संख्या दी हुई है और हमें कंडीशन दी हुई है कि यदि यह संख्या तीन से पूर्णतया विभाजित है, तीन से पूर्णतया विभाजित है, पूर्णतया विभाजित है तो x के कितने मान संभव है, x के कितने मान संभव है। तो दोस्तों कभी भी ये सवाल नहीं आएगा कि ये संख्या तीन से विभाजित होती है कि नौ से विभाजित होती है, दो से विभाजित होती है, चार से विभाजित होती है। कुछ ना कुछ नया ही कंसेप्ट आपके लिए लेकर आएगा। अब देखिए यहां पर आपको एक संख्या दे रखी है दो सात दो एक सात पांच तीन एक्स और तीन। अब यहां पर ये जो एक्स है ये एक अंक है दोस्तों, ये कोई नंबर नहीं है, ये कोई संख्या नहीं है दो अंकों की, ये एक अंक है। और मुझे ये कंडीशन दी हुई है कि ये जो संख्या है ये तीन से पूर्णतः विभाजित हो रही कि नहीं हो रही है। अगर तीन से पूर्णतः विभाजित हो रही है तो इसके अंकों का योग भी किससे विभाजित होगा? तीन से विभाजित होगा कि नहीं होगा? तो मैं इसके अंकों का योग करता हूं, दो और एक तीन, दो प्लस एक प्लस सात प्लस पांच प्लस तीन प्लस, आ गई ना जीवन में एक्स, इसे नहीं लाना है, ठीक है, तीन। अब आप देखिए इसके अंकों का अगर मैं योग करूं तो कितना आएगा, दो और एक तीन सात तीन कितना हो गया दस, पांच पंद्रह, तीन अट्ठारह, उन्नीस बीस इक्कीस और एक्स, यानी कि इक्कीस प्लस एक्स। अब मुझे यह बताया गया है कि ये संख्या जो दी हुई है ये पूरी की पूरी किससे विभाजित है, तीन से, तो इसके अंकों का योग भी तो तीन से विभाजित होना चाहिए। और मुझे क्लियरली दिख रहा है कि जब मैं इसको तीन से विभाजित करने बैठूंगा तो अगर मैं x को देखो आप जीरो रख दो, x को जीरो रख दिया तो संख्या कितनी बन गई इक्कीस, तीनों सत्ते इक्कीस, यानी कि x का एक मान क्या संभव है, जीरो संभव है। अगर मैं x का मान कितना रख लेता हूं, तीन, तो आप देखिए 21 और 3 कितना हो गया, 21 और 3 होता है 24, यानी कि पूरी पूरी संख्या जो 24 आई है वो भी किससे विभाजित हो जाएगी, 3 से। तो x का एक मान क्या संभव हो गया, 3 संभव हो गया। अगर मैं इस 3 की जगह 6 रख दूं, 6 और 21 कितना होता है 27, और 3 नाम 27, इसका मतलब x का एक मान 6 भी संभव है। अगर मैं 6 की जगह 9 रख दूं तो 9 और ये कितना हो जाएगा 30, यानी कि ये भी आपका 3 से विभाजित हो रहा है, यानी x का मान 9 भी संभव है। अब बताइए क्या मैं x को 12 रख सकता हूं? नहीं, क्योंकि x एक संख्या है, एक अंक है, एक अंक है। तो आप, हमारा क्वेश्चन ये था कि तो x के कितने मान संभव है, तो आप देखिए दोस्तों यहां पर x के 4 मान संभव है कि नहीं है, 0 3 6 9, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन में थोड़ा बहुत फेरबदल ये कर देता है कि बताइए कि x के जो मान संभव है उनका योग कितना है। अगर आपको योग पूछे तो आप योग इसका यहां पर लिख सकते हैं और इसका योग कितना हो जाएगा 18। कभी-कभी ऐसा भी सवाल आपको देखने को मिल जाता है कि x के संभव मानों का योग, तो आप x के सारे मान निकालिए और उनका योग लिख दीजिए। लेकिन क्या हम इतना जोड़ने बैठेंगे, क्या हम इस संख्या को इतना जोड़ेंगे? नहीं। मुझे पता है कि तीन के जो संख्याएं होती है, अंक जो संख्या होती है उसके अंकों का योग अगर तीन से विभाजित हो जाए तो पूरी संख्या हो जाती है। तो मुझे पता है दो और एक तीन, दो और एक तीन से पूर्णतः विभाजित होती है, इसको हटा दो। तीन भी पूरी पूरी तरह तीन से विभाजित होती है, हटा दो। तीन भी पूरी पूरी तरह होती है, हटा दो। सात और पांच बारह, बारह भी पूर्णतः तीन से विभाजित होती है। जीवन में क्या रह गया, सिर्फ x रह गया है। यानी कि अब अगर मैं x को जीरो रखूंगा तो भी तीन से विभाजित होगा, x को अगर मैं तीन रखूंगा तो भी तीन से विभाजित होगा, x को अगर मैं छह रखूंगा तो भी तीन से विभाजित होगा, और अगर मैं x को नौ रख देता हूं तो पूरी संख्या तीन से विभाजित हो जाएगी। आप देखिए दोस्तों ये चारों वैल्यू यही है कि नहीं है। तो हमें अंकों का योग करने की भी आवश्यकता नहीं है, हमें पता है कि दो और एक तीन पूरा पूरा विभाजित होता है। तो आप ऐसे ऐसे संख्या, जैसे कि हम बात कर रहे थे नौ की, मुझे पता है सात और दो कितना होता है नौ, तो मुझे पता है ये तो नौ से पूरा का पूरा उड़ जाएगा। सात और एक आठ, नौ दस ग्यारह, ठीक है। अच्छा यहां से भी हम एक ये चीज कर सकते हैं कि पांच और तीन आठ और एक नौ, तो यानी कि ये तीनों हो गए कि नहीं हो गए घर रवाना अपने, ठीक है। बच क्या गया जीवन में सात, यही शेषफल है। तो आप अंकों को उड़ाते जाइए, जो जो नौ से विभाजित होते हैं उन्हें उड़ाते जाइए, जो जो तीन से विभाजित होते हैं उन्हें उड़ाते जाइए, जो रह जाएगा वही शेषफल रह जाएगा। कभी कभी संख्या हो सकता है कि सात और तीन रह जाए दस, तो मुझे पता है कि दस में से नौ तो विभाजित हो जाएगा, विभाजित हो जाएगा और एक शेषफल आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। तो हमें पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। हम इस चैनल पर आपको यही सब तो सिखा रहे हैं कि एग्जाम अप्रोच रहनी क्या चाहिए। बच्चा क्या करता है कि बेसिक मेथड से सॉल्व करने को जाता है, लेकिन एग्जाम में इतना टाइम नहीं मिलेगा आपको कि पूरा क्वेश्चन आप सॉल्व करने बैठोगे। इतनी ही देर में दूसरा बच्चा जिसने ये सब चीजें सीख रखी है वो आपसे ज्यादा सवाल कर लेगा एक घंटे के अंदर और आपसे कहीं बेहतर मेरिट पाएगा। तो हम इस चैनल के माध्यम से आपको यही चीज सिखा रहे हैं कि एग्जाम में क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करें, कितना जल्दी अटेम्प्ट करें, कौन-कौन से क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनको पहले अटेम्प्ट करें, किन्हें बाद में देखा जाए, कौन सा सेक्शन पहले अटेम्प्ट किया जाए, कौन सा सेक्शन बाद में अटेम्प्ट किया जाए। आप थोड़ा सा एक चीज दिमाग लगाइए, जैसे आरपीएससी की हम बात करें, आरएस की बात कर लेते हैं, एसएससी की बात कर लेते हैं, बैंकिंग एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं। अगर आरएस की मैं बात करूं, फॉर एग्जांपल मान लीजिए साठ परसेंट कट ऑफ गई, पिछले एग्जामिनेशन जो भी रिजल्ट आया उसकी कट ऑफ साठ परसेंट गई, तो आप खुद सोचिए आरपीएससी आपको अलाउ कर रहा है कि आप वो चालीस परसेंट पढ़ ही क्यों रहे हो जब हम खुद कट ऑफ साठ परसेंट दे रहे हैं। तो क्यों ना ऐसा सब्जेक्ट तैयार किया जाए, ऐसे सेक्शंस तैयार किया जाए जो पूरे के पूरे सिलेबस का पैंसठ परसेंट कवर करता हो। पैंसठ परसेंट अगर आप पढ़ लेते हो तो आपको वो पैंतीस परसेंट पढ़ने की जरूरत ही नहीं है जिसमें हम ज्यादा दिमाग लगा लेते हैं। तो यहीं से आपकी दो तरीके की स्टडी स्टार्ट होती है, एक स्टडी होती है आपकी क्वालिटी वाली और एक होती है आपकी क्वांटिटी वाली। क्वांटिटी स्टडी में बच्चा क्या करता है, हर एक एक चीज पढ़ने के लिए पीछे पड़ जाता है और ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं दिखता। लेकिन जो एक स्मार्ट स्टूडेंट होता है वो विश्वास करता है क्वालिटी स्टडी पे। क्वालिटी स्टडी का मतलब प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस करता है। हम क्या पढ़ा रहे हैं, हम जो पढ़ाते हैं वही आता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो क्वालिटी स्टडी क्या होता है, आप ऐसे सेक्शंस बांटिए, ऐसे सब्जेक्ट के पर्टिकुलर सेक्शंस बांटिए जहां से एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन पूछता है। आरपीएससी हमेशा क्वेश्चन पूछता है, एसएससी हमेशा क्वेश्चन पूछता है। आप देख लीजिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में से कम से कम पचास या साठ परसेंट क्वेश्चन आपको रिपीट होते हुए दिख जाएंगे। तो वो बच्चा तो सब कर लेगा, लेकिन जो इस तरीके के क्वेश्चन है जैसे मैंने अभी आपको बताया, ये क्वेश्चन बिल्कुल अप टू डेट होते हैं, वो हम आपको इस चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि नौ और तीन का विभाजकता का रूल आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं पांच से विभाज्यता के रूल की। पांच से कोई भी संख्या पांच से कब विभाजित होगी, मैं मान लेता हूं ये कोई संख्या है, अगर इसका इकाई अंक या तो पांच हो या फिर इसका इकाई अंक जीरो हो तो पूरी की पूरी संख्या किससे विभाजित हो जाएगी, पांच से हो जाएगी। पांच के बाद अगर हम बात करें छह की, तो छह का कोई विभाजकता का नियम नहीं होता, लेकिन क्या मैं छह को ऐसे नहीं लिख सकता क्या, दो गुणा तीन? इसका मतलब कोई भी संख्या दी हुई मान लो, जैसे कि आपको one five three two nine दे रखा है, अगर आपको यह पता लगाना है कि ये छह से विभाजित होगी कि नहीं होगी, तो क्या मैं छह के दो टुकड़े नहीं कर सकता? दो तिया छह। अगर ये संख्या दो से भी विभाजित हो रही है और तीन से भी विभाजित हो रही है तो पूरी की पूरी संख्या किससे विभाजित होगी? छह से। लेकिन मैं यहां से देख पा रहा हूं, जैसे नौ तीन कितना हो गया, बारह तेरह चौदह पंद्रह और पांच कितना हो गया, बीस। ये तीन से भी नहीं हो रही है, दो से भी नहीं हो रही है, इसका मतलब ये संख्या छह से भी नहीं होगी विभाजित। तो दोस्तों हमने बात करी दो के गुणांक के विभाजकता के नियम की, उसके बाद तीन की, नौ की और छह की। आइए अब देखते हैं ग्यारह से विभाज्यता के नियम की। तो आइए दोस्तों बात करते हैं ग्यारह के भाजकता के नियम की। मैं कोई संख्या ले लेता हूं, फॉर एग्जाम्पल, अभी मैं आपको परिभाषा नहीं दे रहा, एक एग्जाम्पल लेते हैं, उससे शायद आपको अच्छे से समझ में आए। जैसे कि two one three five four nine seven, हमने एक ये संख्या ली और मुझे ये चेक करना है कि ये संख्या ग्यारह से विभाजित होगी कि नहीं होगी। तो करना कुछ नहीं है, आप पीछे से चालू हो जाओ। किसको पकड़ा? सात को। सात के बाद एक को छोड़ा, फिर इसको छोड़ा, फिर तीन को पकड़ा, फिर दो को पकड़ा, क्या आ गया? सात चार तीन और दो। अब रह कौन गया जीवन में? एक पांच नौ, यानी कि माइनस कर दीजिए एक पांच और नौ के सम को। ये कितना हो जाएगा? सात और तीन दस और चार दो चौदह और सोलह। सोलह में से अगर ये गया पंद्रह, यानी कि कितना बच रहा है? एक। क्या एक ग्यारह से विभाजित होता है? नहीं होता है। इसका मतलब ये पूरी की पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित नहीं होगा। कहने का मतलब ये, अगर किसी संख्या के किसी संख्या के विषम पदों का योग पदों का योग और सम पदों का योग का अंतर, सम पदों के योग का अंतर जीरो या ग्यारह का कोई गुणांक आए या ग्यारह का कोई गुणांक आए तो पूरी संख्या तो पूरी संख्या ग्यारह से विभाजित होगी, ग्यारह से विभाजित होगी। यही तो हमने यहां किया। अगर मान लो यहां पर भी सोलह आ जाता, जैसे मान लेते हैं कि यहां पर सोलह आ गया तो ये कितना आ गया? जीरो। तो जीरो आ रहा है तो ये पूरी संख्या किससे विभाजित हो जाएगी? ग्यारह से। मान लो इनका अंतर कितना आ जाए? ग्यारह आ जाए। कितना आ जाए? मान लीजिए ये पांच बन रहा होता, सोलह में से पांच गया और ये ग्यारह आ गया, तो ये पूरी संख्या किससे विभाजित हो जाएगी? ग्यारह से। तो आइए देखते हैं इस पे बेहतरीन क्वेश्चन क्या बन सकता है। देखिए, यदि संख्या यदि संख्या, संख्या हम ले लेते हैं यहां पर एक दो तीन चार एक्स पांच सात आठ छह, फिर से एक्स आ गया जीवन में। यदि संख्या एक दो तीन चार एक्स पांच सात आठ छह ग्यारह से, ग्यारह से पूर्णतया विभाजित हो, कंप्लीटली डिविजिबल बाय इलेवन, पूर्णतया विभाजित हो, तो x का मान ज्ञात करिए, x का मान ज्ञात करिए। तो हमें ग्यारह के भाजकता का नियम पता है। आप क्या करिए, संख्या जो भी है पीछे से चालू हो जाइए, तो मुझे पता है कौन आएगा पहले, छह, फिर सात, फिर x, फिर तीन और फिर एक, यानी कि छह, सात, x, तीन और एक। इसमें से हमें क्या माइनस करना है, समपदों का। समपदों का मतलब ये है कि यहां से अगर मैं चालू करूं तो पहला नंबर, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो हमने विषम पदों को ले लिया। अब समपदों को अगर लें तो आप देखिए क्या आएगा, आठ, पांच, चार और दो, यानी कि ये कितना हो जाएगा आपका, ये कितना हो जाएगा, देखिए सात और तीन दस और एक ग्यारह और छह सत्रह प्लस एक्स माइनस कितना होगा ये आठ और दो दस और पांच उन्नीस, ये क्या हो जाए, या तो जीरो या फिर ये किसका गुणांक हो जाए ग्यारह का, यानी कि कितना हो जाएगा सत्रह में से कितना गया उन्नीस, तो दो माइनस का और x यानी कि x minus दो होगा कि नहीं होगा दोस्तों। तो मुझे इसे क्या लाना है, जीरो लाना है। तो मेरे को ये वैल्यू जीरो कब मिलेगी, जब x का मान कितना हो जाए, दो हो जाए कि नहीं हो जाए, हाँ या ना। तो एक हमारे पास वैल्यू क्या आ गई x की दो। अगर मैं x को यहां पर दो रख देता हूं तो आप देखिए ध्यान से, अगर x दो हो जाएगा तो सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस में से उन्नीस गया तो जीरो। अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन मुझे जीरो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो x का क्या मान संभव है, दो। अच्छा, अब मुझे पता है कि अगर x यहां पर ग्यारह बना दे, क्या बना दे, ग्यारह, तो मुझे पता है x को मैं यहां जब तेरह रखूंगा तो तेरह में से दो गया तो ग्यारह बनेगा, लेकिन क्या तेरह रखना इसे संभव है? इसे बिल्कुल संभव नहीं है, क्योंकि x एक अंक है, कोई संख्या नहीं है दो अंकों की, एक अंक है, और इसी वजह से हमारा x का मान कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो इस तरीके के कुछ क्वेश्चंस बनते हैं ग्यारह से, तीन से और नौ से DIVISIBILITY rules के। तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं कुछ अच्छे एग्जाम्पल्स जो DIVISIBILITY rules पर निर्धारित है। ठीक है, देखिए अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो आप क्या, जनरली बच्चा जिसे ये फंडा नहीं पता होगा वो क्या करेगा, उसे पता है कि एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, उस एक नंबर को पाने के लिए उसे एक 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 को दो दो से मल्टीप्लाई करेगा, फिर जो संख्या आएगी उसको तीन एक तीन से मल्टीप्लाई करेगा और फिर पांच का भाग लगाएगा, फिर शेषफल पाएगा। लेकिन ऐसा नहीं करना है। देखिए हम क्या बताते हैं, आप इसे भूल जाइए और इस संख्या को पांच से भाग लगाइए। जब आप पांच से भाग लगाओगे तो कितना बचेगा शेषफल? एक बचेगा। अब आप इन दोनों को भूल जाओ और दो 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 में पांच का भाग लगाओ, आपको कितना मिलेगा? दो मिलेगा। और जब इसे आप पांच से विभाजित लगाएंगे, पांच अंगा तीस, एक बचा, पांच तीन पंद्रह, पांच दूनी दस, और ये तीन शेषफल बचेगा कि नहीं बचेगा? बीच में लग रहा है गुणा, तीन दूनी छह, छह कम छह। तो मुझे पता है कि किसी भी संख्या को पांच से विभाजित करने पर छह शेषफल नहीं बच सकता। तो जो छह आया है इसे फिर से आप पांच से भाग लगा दीजिए, शेषफल आपका कितना बच जाएगा? एक बच जाएगा कि नहीं बच जाएगा? तो उस पूरे के पूरे नंबर को double one double into triple two into three one three को जब आप फाइव से डिवाइड करोगे तो शेषफल कितना आना है दोस्तों? एक आना है। तो आइए देखते हैं, कभी-कभी ऐसा केस आएगा जब ऊपर दी हुई संख्या नीचे दी हुई संख्या से विभाजित हो जाएगी, जैसे कि इंटू इंटू तीन, हमें इसे विभाजित करना है पंद्रह से और यह पता लगाना है कि शेषफल आएगा कितना। तो मुझे क्या नजर आ रहा है कि ये जो संख्या है तीन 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 और ये जो पंद्रह है ये तीन से पूर्णतः बज रही है। बज रही है मतलब तीनों पंजे पंद्रह, तीन से तीन एक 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 जा रहा है कि नहीं जा रहा है। जब मैं इस संख्या को पांच से विभाजित करूंगा तो बताइए कितना शेषफल आने वाला है, एक आने वाला है कि नहीं आने वाला है। उसके बाद जब मैं इस संख्या को विभाजित करूंगा तो दो आने वाला है कि नहीं आने वाला पांच से, और इसमें कितना आया एक। तो बताइए दोस्तों ये कितना हो गया, दो एकम दो, ये दो आ गया। लेकिन ऐसे केसेस में ध्यान रखिएगा, हमने इस नंबर के बाजे किससे बजाए थे, तीन से बजाए थे कि नहीं बजाए थे। तो तीन से इसे वापस क्या करना है, गुणा करना है, यानी कि पूरा का पूरा जो शेषफल आएगा वो कितना बनेगा, छह बनेगा कि नहीं बनेगा। इस चीज का आप विशेषता ध्यान रखिएगा कि जिस, जिस नंबर से आपने इसे काटा है उसी से वापस उस शेषफल को क्या करना है, गुणा करना है, तभी आपका आंसर सही आएगा। कभी-कभी ऑप्शन में पहला ही ऑप्शन दो आ जाता है, भावुकता में बहकर बच्चे लोग दो लगा देते हैं, लेकिन तीन से गुणा करना भूल जाता है, और जनरली ये ऑप्शन आपके डी नंबर पे होता है और आंसर इसे लगा देता है, बल्कि आंसर कितना होता है, छह होता है। तो ध्यान रखिएगा कि ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप पहले तो ये चेक करिएगा कि नीचे से कोई संख्या इसको काट पा रही है कि नहीं काट पा रही है। अगर नहीं काट पा रही है तो अलग-अलग संख्या का शेषफल निकाल लीजिए, उसे गुणा कर दीजिए, और गुणा करने के बाद अगर ये संख्या छोटी है इस शेषफल से तो फिर से भाग लगाइए, जो भी शेषफल बचेगा वही आपका करेक्ट आंसर होगा। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ताकि हमें पता लगता रहे आपका फीडबैक क्या है। आप हमें मोटिवेट करते रहिए, हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा देने की कोशिश करेंगे। अगर किसी स्टूडेंट को ये लगता है कि स्पीड बहुत ज़्यादा हो रही है सर की, तो नीचे सेटिंग्स में जाकर प्लेबैक स्पीड को थोड़ा सा कम कर लीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए हुए लाल बटन पर क्लिक करें और जुड़े रहिए आचार्य क्लासेस के साथ।